हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग सभी को। और कहिए कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सब लोग अच्छे होंगे, सभी को अच्छे भी रहना चाहिए। तो बस मॉर्निंग का टाइम है, आज मैंने हेयर वॉश किए हैं। तो बस इससे पहले मैंने हेयर हेयर ऑयलिंग का अपना वीडियो शेयर किया, वो देख लीजिएगा आप लोग किस तरह से लॉन्ग हेयर में हेयर ऑयलिंग कर सकते हैं और कौन से ऑयल से मैंने हेयर ऑयलिंग किया था वो भी देख लीजिएगा। तो बस यहाँ पर मैंने बालों को झटकार के बांध लिया है क्योंकि पानी आएगा, पीने का पानी आएगा, नल आएगा, तो उसकी तैयारी चल रही है। साथ में मुझे आज थोड़ा बहुत क्लीनिंग भी करना है। तो मतलब अब डेली जो है ना डीप क्लीनिंग शुरू कर दिया है क्योंकि नवरात्रि आने वाले हैं, तो थोड़ा थोड़ा करके क्लीनिंग करेंगे ना तो ही प्रॉपर अच्छे से क्लीनिंग हो पाएगा नवरात्रि के दिन तक। तो बस अभी तीन चार श्राद्ध और बचे हैं। तो यहाँ पर मैं कपड़ों को सूंघ रही थी क्योंकि अंदर सूखते ना कपड़े तो अजीब सी स्मेल जैसी आती है, तो इसीलिए मैं इनको ना सूंघ के और फिर रख रही थी। जो अच्छे हैं, सूख गए हैं, जिनमें बास नहीं आ रही है, उनको मैं घड़ी करके रख दूँगी, नहीं तो जो जिसमें स्मेल जैसी आएगी ना तो उनको बाहर धूप में सुखाना पड़ेगा क्योंकि कभी-कभी मौसम एकदम खुल जाता है, धूप अच्छी निकल जाती है और कभी-कभी एकदम ऐसा रहता है ना बारिश जैसा मौसम। और इस बार तो स्टार्टिंग में तो पानी नहीं गिरा था, लेकिन अभी इतना पानी गिरा ना, पंद्रह दिन से लगातार पानी पानी। और यहाँ पर ये रेनकोट है तो इसका काम नहीं है अभी क्योंकि ये अनुष्का को छोटी पड़ गई है तो इसका बिल्कुल भी काम नहीं, तो इसको मैं खड़ी करके रख दूँगी। और जो भी एक्स्ट्रा कपड़े ना उन सबको रखना है। और बस चलिए कर लेती हूँ मैं काम। आप सभी से रिक्वेस्ट है व्लॉग में लास्ट तक बने रहिएगा, रहा करें। और व्लॉग थोड़े से भी अच्छे लगते हों तो प्लीज़ ज़्यादा शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बेल आइकन के साथ में, ताकि जो भी मैं वीडियोज़ या रेसिपीज़ या जो भी आप लोग के साथ शेयर करूँ आप लोग उसको वॉच कर सको। और आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा वीडियो में। मैं आज आप लोग के साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ बातें शेयर करने वाली हूँ, कुछ टिप्स शेयर करने वाली हूँ, तो आप सभी से रिक्वेस्ट है वॉच करिएगा। और मेरी ये टिप्स आप लोग को कैसी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत ही ज़िद्दी जो जल जाते हैं बर्तन, उनको आप किस तरह से साफ़ कर सकते हो, तांबे पीतल के बर्तनों को आप किस तरह से एकदम क्लीन कर सकते हो, यही सब कुछ मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, तो लास्ट तक बने रहिएगा। बेडशीट चेंज करी थी तो उसको वॉश करना है और उसको मैंने बाहर पटक दिया। जो जो कपड़े वॉश करना ना उनको सबको एक जगह इकट्ठा कर लूँगी, मशीन ही लगाऊंगी क्योंकि अभी और एक्स्ट्रा काम करना है, तो साथ में कपड़े धुलते रहेंगे मशीन में और मैं दूसरे मेरे काम करती रहूँगी। यहाँ पर ये जो तौलिया ना बहुत परेशान कर रहा था, बालों पे बंधा था तो बार बार आगे पीछे हो रहा था, तो मैंने सोचा पहले इसको हटा देती हूँ और फिर आराम से काम होगा, क्योंकि इस तरह की चीज़ें क्या डिस्टर्ब करती हैं काम करते करते, इनको संभालो कि काम करो। तो बस यहाँ से मैंने तौलिया हटा दिया है और पीने का पानी का भी समय हो रहा है। बहुत सारे काम रहते हैं मॉर्निंग में, इतने काम बढ़ जाते हैं, तो बस यहाँ पर मैं क्लेचर लगा लेती हूँ। हेयर हेयर स्टाइल की भी बहुत सारी रिक्वेस्ट आ रही हैं, तो बहुत जल्दी आप लोग के साथ हेयर स्टाइल भी शेयर करने वाली हूँ मैं। यहाँ पर मैं आ गई हूँ बर्तन क्लीन करने और कपड़े वॉश हो रहे हैं वॉशिंग मशीन में, तो बस यहाँ पर मैं ये तो, सुबह मॉर्निंग के जो भी लंच के और नाश्ते के जो बर्तन थे ना, बस वही मैं क्लीन कर रही हूँ। और वैसे तो बर्तन मेरे इतने होते हैं ना, इतने होते हैं कि बस धुलते ही रहते हैं, धुलते ही रहते हैं। तो यहाँ पर मैंने सोचा चलो आज आपके साथ यहीं से ये जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि बर्तन किस तरह से आप क्लीन कर सकते हो। वैसे तो सभी को आते हैं, लेकिन कुछ टिप्स रहती हैं कि किस तरह से आप बर्तनों को क्लीन करके किस तरह से आप इनको बर्तन की जो छीका है उसमें रख सकते हो। तो बहुत से लोग क्या होते हैं, धो धुआ के और ऐसे कैसे डाल देते हैं, बस ऊपर नीचे ऊपर नीचे। लेकिन आ, मेरा ये रहता है कि आ, मेरा क्या हमारे यहाँ रहता है, मतलब अधिकतर ऐसे बर्तन जमाते हैं कि धो के पहले ग्लास ग्लास फिर जो ऐसे कप कप है उनको रखते हैं, उसके बाद फिर जो उससे बड़े साइज़ के बर्तन, फिर उससे बड़े साइज़ के बर्तन ऐसे जमा के छीके में रखते हैं। तो इतना छोटा सा छीका है मेरा, तो इसमें बहुत सारे बर्तन आते हैं, एकदम ऊपर टॉप तक बर्तन जम जाते हैं अगर व्यवस्थित जमाओ तो। तो यहाँ पर इसको धो देती हूँ और धोने के बाद इसको वहीं पे स्टैंड को वहीं रख दूँगी। जो मसाले का पत्थर है ना उसको मतलब रख रखा है मैंने ऊपर, क्योंकि मुझे अपने how to make by Gayatri के लिए जो रेसिपी अपलोड करती हूँ तो कभी-कभी उस पर भी मैं पीस लेती हूँ या कभी-कभी ब्लॉग में भी शेयर कर देती हूँ आप लोग के साथ में। तो बस ये वाला एरिया धुल गया है और धोने के बाद मैं बर्तन क्लीन कर रही हूँ। तो आप लोग बताइएगा किस तरह से क्लीन करते हैं। बहुत से लोग क्या होते हैं डबल बाउल में पानी लेके और फिर बर्तन क्लीन करते हैं, लेकिन जिन जो नल से धोते हैं ना वो तो इसी तरह से क्लीन करते हैं, लेकिन जो बैठ के आराम से धोते हैं ना बर्तन वो इसी तरह से करते हैं। हम लोग भी करते थे किसी समय में, लेकिन अब नल लग गया है यहाँ पर। तो यहाँ पर इस वाले मेरे किचन में ना नल नहीं था पहले, ये मैंने लगवाया था। पहले यहाँ पर किराएदार रहते थे, फिर उनको निकाल दिया, मतलब खाली करवा लिया। उसके बाद यहाँ पर मैंने ये पूरा सिंक विंक मैंने लगवाया था, क्योंकि नीचे बैठ के बर्तन धोना जमता नहीं था। तो बस देखिए इस तरह। और जो ये जो प्लेटें हैं ना, चप जो बिना किनौर वाली प्लेटें रहती हैं उनको मैं साइड में लगाती हूँ, ताकि जाकि जब बर्तन में धोऊँ ना और एक के ऊपर एक बर्तन जमा हो ना तो वो क्या इधर उधर गिरे नहीं, इसलिए जो बड़े साइज़ की और बिना किनौर वाली रहती है ना प्लेट, उनको साइड में रखती हूँ। और यहाँ पर ये तपेली कुकर जो भी मैं मांजती हूँ, जो भी क्लीन करती हूँ, तो उसके नीचे मैं इस तरह का कपड़ा रखती हूँ ताकि जो बर्तन है ना घिसे नहीं। नहीं तो क्या होता है कि बर्तन घिस जाते हैं या फिर प्लेटफॉर्म स्लेब का जो पत्थर है ना वो घिस जाता है और टूट भी जाते हैं। तो इस तरह से कपड़ा रख के क्लीन करते हैं ना तो बर्तनों पे स्क्रैच नहीं आती हैं और बर्तन अच्छे दिखते हैं, नए नए दिखते हैं। यहाँ पर ये कुकर है, इसको भी मैं जो स्टील का मूजना होता है ना उसी से क्लीन करती हूँ और काफ़ी अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो ये देखिए ये है, और इसको मैंने दो का एक बना रखा है, काफ़ी बड़ा है। तो बर्तन मेरे बहुत ज़्यादा मस्त हैं इसलिए साफ़ होते हैं, इसीलिए मैं इसको बड़ा साइज़ का कर ली हूँ, क्योंकि छोटे छोटे से जो रहते हैं ना स्टील के मुजने उनसे इतने अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता। दो को एक कर लेंगे ना तो बड़ा साइज़ हो जाता है, तो अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। तो आपने देखा होगा अधिकतर मेरे जो बर्तन रहते हैं ना वो क्लीन ही रहते हैं, बहुत कम चांस रहता है जो बर्तन काले होते हैं। मेरी एक कढ़ाई है एल्यूमिनियम की, वो ज़रूर काली दिखती है, उसको मैं कितना ही साफ़ कर लूँ लेकिन वो है ना काली ही रहती है, मतलब उस पर डॉट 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 बने ही रहते हैं। बहुत पुरानी कढ़ाई है तो उसमें अधिकतर मैं फ्राई करने का ही काम करती हूँ।
यहाँ पर ही मेरा कुकर भी अच्छे से साफ़ हो चुका है तो इसको ही वॉश कर लेती हूँ। और पीतल का तांबे के, पीतल और तांबे के जो बर्तन है ना, उनको किस तरह से क्लीन करना है वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और बहुत ज़्यादा जो तपेली जल जाती है, ये क्या देखिए कितना क्लीन हो चुका है। और ये तपेली जो है ना, एक बहुत ज़्यादा जल गई थी, बहुत ज़्यादा जल गई थी, तो मैंने सोचा आप लोग के साथ ये वाला वीडियो ज़रूर शेयर करना चाहिए मुझे, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। अधिकतर हम हाउसवाइफ की लापरवाही से भी इस तरह के बर्तन हो जाते हैं। और यहाँ पर मैं थोड़े से पहले फ्रूट्स वॉश कर देती हूँ, एप्पल लेके आई थी तो इन्हीं को वॉश कर देती हूँ। उसके बाद मैं इस तपेली को बताती हूँ मैं किस तरह से साफ़ करनी है आपको। तो यहाँ देख रहे हैं आप, गैस के ऊपर मैंने तपेली को उल्टा करके रख दिया है और अच्छे से हीट लगने देती हूँ। इसको अच्छे से मतलब हमको जलाना है, जो जल गया है ना उसको और जलाएंगे तो बहुत जल्दी, बहुत ही इजीली पूरी तपेली जो है ना साफ़ हो जाएगी। देख रहे हैं आप, ये जलने के बाद इस तरह से परत एकदम से ऊपर ऊपर आ गई है। ये जली हुई जो परत है ना एकदम ऊपर आ गई है। इसको मैं दिखाती हूँ आपको थोड़ा लेके, आप इसको मूंजने से देखिए, और इसको आप मूंजने से रगड़ेंगे ना तो बहुत जल्दी साफ़ हो जाएगा ये। थोड़ा सा मूंजने में सर्फ लेके या फिर कुछ भी नाइफ़ या कुछ भी इस तरह से स्पून लेके आप रगड़ोगे ना तो बहुत जल्दी निकल जाएगा, ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो आप यकीन करिए बहुत जल्दी निकल गया था। तो इस तरीके अगर बर्तन आपके जल जाते हैं या फिर तवा कुछ भी हो तो उसको आप अच्छे से गर्म कर लीजिए, बहुत अच्छे से गर्म कर लीजिए। उसके बाद आप उसको फटाफट मूंजने से ही कर दीजिए तो एकदम क्लीन हो जाती है। और देखिए मेरी तपेली है ना क्लीन हो गई है, वो आपको दिखाया मैंने। यहाँ पर ये पीतल का जो तांबे का जो घड़ा है इसको भी मैं साफ़ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर ये पीताम्बरी है, पीताम्बरी आजकल सभी के घर में यूज़ होता है। तो बस थोड़ा सा पीताम्बरी लिया तब और बर्तन को गीला करा और फटाफट इसको चारों तरफ लगा दिया। लगा के और हल्के हल्के हाथों से भी आप इसको मलेंगे मसलेंगे ना तो एकदम क्लीन हो जाएगा। ये बहुत जल्दी साफ़ होता है पीताम्बरी से। यहाँ पर मैं थोड़ा सा साबुन ले रही हूँ ताकि और इजीली ये क्लीन हो जाए। ये देखिए ये मूंजने में थोड़ा सा मैंने लिया है साबुन और इस तरह से मैं रगड़ देती हूँ। तो मतलब इतने चमक जाते हैं ना बर्तन, कुछ थोड़ा से बातों का ध्यान रखें ना हम तो बर्तन हमारे एकदम क्लीन साफ़ सुथरे रहते हैं, दूसरों को दिखने में भी अच्छे लगते हैं और हमें भी अच्छा लगता है जब हमारे बर्तन एकदम क्लीन क्लीन दिखते हैं। ये देखिए एकदम न्यू न्यू हो गया है मेरा ये तांबे का घड़ा, ये देखिए चमक रहा है ना। तो बस ये छोटी मोटी सी बातें थी जो हम एक हाउसवाइफ को ध्यान रखना चाहिए और मुझे लगता है जहाँ तक कि बहुत सारी हाउसवाइफ इन बातों का ध्यान में रखती होंगी। तो आज का आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और कौन-कौन इन सब बातों का ध्यान रखते हैं। फिर मिलती हूँ नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय।